कृष्णा। हरिभक्ति विलास में कहा गया है कि यदि कोई बालक, वृद्ध या बीमार व्यक्ति उपवास करने में असमर्थ है तो भी उसे एकादशी व्रत का त्याग नहीं करना चाहिए। उसे दिन में एक बार या संध्या के काल में दूध, जल, फल अधिग्रहण करके एकादशी का व्रत पालन अवश्य करना जाए। ये एकादशी तिथि प्रत्येक व्यक्ति को अपना मनोवांछित फल तो प्रदान करती ही है, अपितु उन सबसे ऊपर और सर्वश्रेष्ठ परम भगवान श्री कृष्ण की शुद्ध प्रेमा भक्ति भी प्रदान करती है। हमारे प्रत्येक शास्त्रों में एकादशी व्रत के समान ना तो कोई अन्य व्रत की तुलना की गई है और न ही महात्मा बताया गया है। एकादशी व्रत तपस्या के लिए बना है, अपनी चेतना को कृष्णमय बनाने के लिए बना है, स्वयं की सही पहचान ढूंढने को बना है और जीवन के परम उद्देश्य को प्राप्त करने हेतु जागृत होने के लिए बना है। यहाँ तक कि श्रीमती राधा रानी भी एकादशी तिथि की महिमा मंडन करने में संकोच नहीं करती है। हमारे सभी वैदिक शास्त्र और पुराण एकादशी तिथि की भूरी भूरी प्रशंसा और एक स्वर में महात्मा गान करते हैं, क्योंकि हो सकता है कि बाकी सभी व्रत, पर्व और त्योहार मनुष्य को हर प्रकार के सुख, समृद्धि और कीर्ति देने का वचन देते हो, लेकिन एकादशी तिथि इन सबसे ऊपर है क्योंकि वो इस नश्वर जगत में स्थायी सुख देने का वचन देती है और ये स्थायी सुख है परम भगवान की शुद्ध प्रेमा भक्ति और इस जन्म मृत्यु के चक्र से सदा के लिए मुक्ति। भौतिक सुख सुविधाएं आपको इस जन्म में सुख प्रदान कर सकती है। मृत्यु के बाद जैसे ही शरीर छूटा, सारे समृद्धि भी छूट गई। लेकिन एकमात्र वाहन की भक्ति की है जो मनुष्य के शरीर को छोड़ने के बाद भी उसके साथ रहती है, और ये भक्ति कौन हमें प्रदान कर सकता है तो वो हमें मिल सकती है प्रमाणभूत गुरु की कृपा से, वैष्णवों के संग से, वैदिक नियमों के पालन से, तुलसी देवी की सेवा से और एकादशी व्रत का पालन करने से। तो आइए आज हम आने वाली ऐसी ही महत्वपूर्ण वरुथिनी एकादशी के विषय में सुनते हैं। ये एकादशी प्रत्येक वर्ष मास के कृष्ण पक्ष में आती है और उसका नाम वरुथिनी इसीलिए भी है क्योंकि ये जीवात्मा को मनोवांछित वर प्रदान करने वाली है। भगवान श्री कृष्ण बताते हैं कि जो व्यक्ति दस हजार वर्ष तक तपस्या करता है और उससे उसे जो फल प्राप्त होता है वही फल उसे इस वरुथिनी एकादशी का पालन करने से मिलता है। इतना ही नहीं, अगर कोई व्यक्ति सूर्य ग्रहण के समय में कुरुक्षेत्र में जाकर 40 किलो सुवर्ण का दान देता है तो उससे जो उसे पुण्य फल मिलता है वही पुण्य फल उसे वरुथिनी एकादशी का श्रद्धापूर्वक पालन करने से मिल जाता है। इस बार यह वरुथिनी एकादशी तिथि आ रही है 4 मई 2024 शनिवार के दिन, इसलिए इस बार एकादशी व्रत का पालन हम करेंगे 4 मई को और इस व्रत का पारण होगा अगले दिन द्वादशी पर, यानी 5 मई 2024 रविवार के दिन। पारण करने का या व्रत खोलने का समय है प्रातः पाँच बजकर उनचालीस मिनट से लेकर दस बज के नौ मिनट के बीच में। देखिए, इस बात में कोई संशय मत रखिएगा कि एकादशी का पालन कब करना है, क्योंकि इस बार जो एकादशी आ रही है वह पूर्ण एकादशी तिथि है, यानी वह ना तो दशमी से सम्मिलित हो रही है और ना ही द्वादशी से। इसलिए इस एकादशी का पालन सभी को 4 मई 2024 को ही करना है। पंचांग के समय अनुसार एकादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी 3 मई शुक्रवार को रात के ग्यारह बज के चौबीस मिनट से और ये तिथि समाप्त होगी चार मई शनिवार को रात के आठ बजकर अड़तीस मिनट पर इस प्रकार एकादशी सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त तक अखंड बनी रहती होने के कारण पूर्ण एकादशी है। इसलिए प्रयास करें कि दशमी के दिन आप जो भी भोजन लेना चाहे उसे थोड़ा जल्दी ही ले ले, जिससे कि अगले दिन आप प्रातः Brahma Muhurta में उठ सके। चार मई वरुथिनी एकादशी के दिन उत्तर भारत में Brahma Muhurta का समय रहेगा। प्रातः चार बजकर सात मिनट पर और सूर्योदय होने का समय है पाँच बजकर चालीस मिनट के अगले दिन द्वादशी पर व्रत खोलने का कारण समय है पाँच बजकर उनचालीस मिनट से लेकर दस बज के नौ मिनट के बीच में वैशाख मास में आने वाले ये एकादशी वर प्रदायिनी है। ये आपको भौतिक वरों को तो प्रदान करती ही है, लेकिन साथ ही सबसे दुर्लभ ऐसे आध्यात्मिक वर यानी परम भगवान श्री कृष्ण की भक्ति प्रदान करने में भी वह सक्षम है। इसके पालन करने से इस लोक और परलोक दोनों में अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इसी व्रत के पालन से राजा मांधाता और राजा धुंधमार ने स्वर्ग लोक की प्राप्ति की थी। आइए अब हम संक्षिप्त में देखते हैं कि इस विशेष एकादशी का पालन कैसे करना चाहिए। तो देखिए, सभी व्रतों में एकादशी का व्रत सबसे भिन्न है, क्योंकि इसमें कर्मकांड युक्त पूजा और विधि विधान की जगह व्रत करने वाले की श्रद्धा और उसकी मानसिक चेतना बल दिया जाता है। अगर आपने एकादशी का व्रत किया है और भले ही आप कोई पूजा विधि नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन आपने संपूर्ण दिन भगवान श्री कृष्ण के दिव्य नाम हरे कृष्ण महामंत्र की माला का जब्त किया है, अपनी चेतना को सात्विक बनाए रखा है और अन्न का त्याग करके उपवास किया है, तो आपका व्रत करना सफल रहा। लेकिन उससे विपरीत आपने व्रत के सभी पूजा विधि विधान की रखा, लेकिन आपने उस दिन हरे कृष्ण महामंत्र का जप नहीं किया और अपनी चेतना में क्रोध, लोभ, मोहंकार, ईर्ष्या इन सभी अनर्थों को लेकर दिन व्यतीत किया, तो आपका व्रत करना असफल रहा। यही है एकादशी व्रत पालन करने का मूल मंत्र। एकादशी के दिन प्रातः में Brahma Muhurta में उठ जाना चाहिए। सभी पवित्र नदियों का स्मरण करते हुए उन्हें प्रणाम करते हुए स्नान करना चाहिए और स्वच्छ होना चाहिए। उसके बाद अपने घर में पूजा स्थान को स्वच्छ करके भगवान की मंगला आरती करनी चाहिए अथवा उसका दर्शन करना चाहिए। उसके बाद हाथ में गंगाजल लेकर भगवान के समक्ष एकादशी व्रत का संकल्प लेना चाहिए और उनसे प्रार्थना करते हुए इस प्रकार कहना चाहिए, केशव, आप सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाले परम भगवान हैं। आपकी प्रसन्नता हेतु और आपके शुद्ध भक्ति की याचना करते हूँ मैं इस विरोधी ने एकादशी का पालन करने का संकल्प लेती हूँ। आप मेरे मन, मस्तिष्क और चेतना में विराजमान रहिए। इस प्रकार संकल्प के बाद अब तुलसी देवी की पूजा करें। अब देखिए, वैसे तो प्रत्येक घरों में तुलसी का पौधा होना ही चाहिए, लेकिन कम से कम प्रत्येक हिंदू सनातन धर्म का पालन करने वाले व्यक्ति के घर में तो तुलसी देवी अवश्य होनी चाहिए। उनके आपके घर में रहने से आपके घर का वातावरण शुद्ध और आध्यात्मिक बन जाता है। सारे नकारात्मकताएं दूर होती है और भगवान श्री कृष्ण की विशेष कृपा प्राप्त होती है। तो अब तुलसी देवी की पूजा अर्चना करें, उन्हें आवश्यकता के अनुसार जल दें, पुष्प, गंध और दीप अर्पित करें और उनकी कम से कम तीन बार प्रदक्षिणा करें।
गर्मी का समय है, इसलिए यह मत सोचिएगा कि एकादशी के दिन तुलसी में जल नहीं डाल सकते। हमारे शास्त्रों में ऐसा नहीं लिखा है कि एकादशी पर तुलसी में जल नहीं डालना चाहिए। अब तुलसी महारानी के समक्ष बैठकर हरे कृष्ण महामंत्र का जप करें, यानी हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे। इस महामंत्र की 108 मन के वाली कम से कम 816 या 25 माला का जप करें। अब संपूर्ण दिन में भी कर सकते हैं। एकादशी के दिन हम किसी भी प्रकार के अन्न, दाल, चावल इत्यादि का त्याग करके संपूर्ण उपवास करते हैं। अगर बिना भोजन के उपवास करना संभव ना हो तो आप जल, दूध, फल या फिर एकादशी का प्रसाद ले सकते हैं। लेकिन प्रयास करें कि इस दिन अधिक से अधिक हर इनाम का जप करें, हर एक कथा सुनें और भागवत गीता या श्रीमद् भागवतम ग्रंथ का अध्ययन करें। एकादशी के दिन अनावश्यक बातों और व्यर्थ के कामों में अपना समय न गंवाएं। प्रयास करें कि टीवी, मोबाइल और भौतिक कार्यों से स्वयं को दूर रखें। जितनी आवश्यकता है उतना ही उसका उपयोग करें। किसी के साथ वाद विवाद में ना फंसे, क्रोध पर नियंत्रण रखें। असत्य वचन ना बोले और किसी की निंदा और ईर्ष्या भी ना करें। असत्य वचन ना बोले और किसी की निंदा और ईर्ष्या भी ना करें। अगले दिन द्वादशी पर विधिपूर्वक इस एकादशी व्रत का पारण करना चाहिए। पारण से पूर्व भगवान के लिए सात्विक अन्न भोग तैयार करें। उसमें तुलसी पत्र रखकर भगवान को अर्पित करें और फिर उसे प्रसाद रूप में किसी ब्राह्मण या वैष्णव को खिलाएं और स्वयं भी उसी प्रसाद से एकादशी व्रत का पारण करें। पारण से पूर्व किसी सुयोग्य ब्राह्मण या वैष्णव को अपनी क्षमता अनुसार दान अवश्य देना चाहिए।
जो ये वीडियो देख रहा है वो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले। भगवान श्री नारायण एकादशी व्रत का फल देंगे।